Hello everyone, you are watching Excellent Coaching Classes and you are almost welcome in your own YouTube channel, Excellent Coaching Classes. तो लड़नास आपको पता है, मैं आपको आज की वीडियो में आपको मैं इस पढ़ाई के साथ साथ सारी education से related news, updates, CBSC updates, new policies के बारे में बताती रहती हूँ. जैसे कि आप सब लोगों को पता है, कल और पर्सों में education system में बहुत बतलाब होने के लिए framework आया है, तो आज हम उसी के related बात करेंगे. आज की वीडियो में हम लोग discuss करेंगे new education policy 2020 ने बारे में, तो learners हर 5 years बाद education policies में change आता है, जो current curriculum होता है, जो current आपका curriculum होता है, उसमें हर 5 years बाद change आता है, तो 2015 में change आया था, उसी के according to 2020 में change आया, पर जो changes है, वो applicable आपके one year later होएगे, एक year बाद यानि 2021 से applicable होएगे, जीन है, तो आज हम बात कर लेते हैं, उन मुखे point के उपर जे नई शिक्षा नीटी में new education policy में कल पर सो बताये गए, पहली बात learners एक मैं आपसे request करना जाती हो, अगर अभी तक आपने मेरे channel को नहीं किया है, subscribe तो please मेरे channel को subscribe करिए, पहली बेल आइकम को दबाइए जिस्ते आपको even your notification में सना आप कर पाए, तो learners पहला जो rule आया है, पहली तो यह मतब rule नहीं है, यह एक आपके बात है, जो हमारा education के HRD minister दे, human, resource and development minister जिनने हम पहले HRD minister कहते थे, अब HRD minister की बजाए, same person को हम education minister भी या education authority भी कहे दे, ठीक है, यह कोई reform तो नहीं है, यह तो बस आपको आपकी journal knowledge को increase करने के लिए मैं बता रहे हैं, तो पहला reform हम छोटी classes से शुरू होते हैं, फर्स्ट रिफॉर्म जो आपका new education policy according to 2020 आया है, वो यह है, जो भी आपके students हैं, below 5th class, मतलब 5th class से जो नीचे के students हैं, उन्हें compulsory mother tongue में, या mother tongue के अलावा आपकी regional language में भी कह सकते हैं, some places education provide की जाएगी, education will be provided, तो हमारी mother tongue कौन सी है, हिंदी, और इसके नवा बच्चों में जो 5th तक, सारी CVSC board में तो यह होता है, सारी English ही होती है, English का influence होता है, लेकिन अब से जो आपके 5th class तक के बच्चे हैं, यानि nursery से लेकर, 5th class तक उनको या तो हमारी mother tongue, which is our mother tongue Hindi, या तो Hindi में पढ़ाई करवाई जाएगी, या पिर कुछ regional languages में, like suppose करो, अगर कोई परसन पंजाब में रह रहा है, तो उनकी regional language पंजाबी है, तो 5th तक के बच्चों कोई पास option होगा, so that they can be able to learn in regional language also, तो इसे क्या फाइगा होगा, इसे बच्चों को आजकल English के इतने advent में इतने आने की वज़े से, बच्चे अपनी native language और regional language को भूलते जा रहे हैं, तो उसमें native language का भी promotion होगा और regional language का भी promotion होगा, तो first reform तो यह है, second जो reform है वो यह है कि बच्चों को हमेशा अभी तक सारे CBST schools में या कहीं बेबी, इस्टुरेंट्स को क्या मिलता था, report card, report card मिलता था न, आप कहते हो आपका result है, आपका report card है, report card लेकिया, report card में आपके percentage लिखे जाते थे, इसी के साथ साथ आपके percentile, आपकी rank, आपके marks, यह सारे लिखे जाते थे, इससे क्या होता था, देखो, साब को toppers होते हैं, average student is not same, तो इससे क्या होता था, जो बच्चे topper नहीं होते, उसमें comparison हो जाते था, जैसे first कौन है, topper कौन है, तो इसमें बच्चों के इंदर demotivated हो जाते हैं, जो first हम नहीं है, हम कर नहीं सकते हैं, तो अब से बच्चों को, आप लोगों को check किसी भी class को, यानि nursery से लेकर 12 तक, आप लोगों को report card नहीं मिलेगा, report card के जगा आपको मिलेगा progress report, क्या मिलेगे आपको इसके पदले में, progress report, अब progress report में क्या होगा, इसमें आपकी एक particular student की ही progress को दिखाएगे, कि मतलब सबोस करो उसके FA में इतने marks है, आपकी सबोस करो एक रोहन नाम का लड़का है, तो उसके FA में कितने marks है, उसी बच्चे के SA1 में कितने marks है, सेम बच्चे के SA2 में कितने marks है, FA 1, 2, 3, 4 में कितने marks है, उसमें सेम बच्चे के marks की progress report आपके parents को मिलेगी, बट next year से, आपको report card की बजाए, अब progress report में लेगी, ठीक है, फिर third reform क्या है, जो third reform आया है, इसके तहत या इसके according, वो हाया आपके board system में, और एक बात, जो मैंने आपको बताईए ना, यह regional language और मदल तंग में, यह आपकी वैसे तो 5 तक के लिए है, लेकिन स्कूलों के मलजी है, वो 6, 7, 8 के लिए भी, यानि 5 प्लस 3 जो केरिकुलम है, उसके लिए भी वो यह चीज़ अपलाई कर सकते हैं, ठीक है, थर्ड रिफॉर्म है, board system के according, जो board होएगे, वो 12 के तो as it is ही होएगे, इसमें कोई no change होगा, लेकिन जो आपका 10th का होगा, 10th के boards में काफी हद तक reliefs देने की बात कही गई है, जिससे क्योंकि कहा जाता है, 10th का बच्चे अतना बड़ा नहीं होता, reliefs देने की बात कही गई है, छूट देने की बात कही गई है, जिससे बच्चों के अंदर tensions और worry ना generate हो, अब वो क्या reliefs हैंगे, अभी तक इतना mention नहीं हुआ है, यह क्या है, जैसे इसके बारे में पता चलेगा, मैं एक और वीडियो बना दोगी, ठीक है, फिर अब इसी के according मैंना आपको nursery से लेकर 12th तक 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 यानि आपका schooling का तो curriculum के बारे में बता दिया, अब curriculum के बारे में बात कर लेते हैं, college level की, यानि आपके after 12th, अभी तक क्या होता था, before education policy 2020, मतलब 2020 के before क्या होता था और after क्या होगा, मैं आपको explain करते हूँ, before क्या होता था, अगर आप कोई भी 4 years का, या आप 3 years का कोई भी course कर रहे हो, या आप graduation कर रहे हो, या आप B.Tech कर रहे हो, B.Com कर रहे हो, या आप suppose कर लेजे, MBBS कर रहे हो, कुछ भी आप कर रहे थे अभी तक, आपको उस course की जो required duration होती थी, जैसे अगर become आपका third year, तीन सालों का है, तो आपको तीन साल complete करने पड़ते थे, अगर suppose करो due to financial reason, due to health issues, किसी भी बज़े से आपने one year complete किया हो, था, अभी तक की बात करें हो, तो वो one year आपका waste रो जाता था, आपको कोई become first year, यानि one year करने के बाद कोई job थोर ना देता है, था, अभी तक, कोई किसी ने become आपका two year कर रखा, तो कोई job थोर ना देता था, when you complete whole three years of become, तभी आपको कुछ आगे फर्टार आपका case हो सकता था, similar is the case of MBBS and similar is the case of BTEC, अगर आपने अपने course की required duration को complete किया होता था, तभी आपको आगे job मिलते थी, but according to new education policy 2020, इसके तहत, if आपने किसी भी course का सिर्फ one year भी complete कर लिया, तो after one year आपको एक certificate मिलेगा, उसी particular course का, जैसे अगर आपने become complete कर लिया one year, तो आपको एक certificate मिलेगा, so that आप आगे कुछ तो कर सको, अगर आपने दो साल complete कर लिया एक particular course के, तो आपको diploma मिलेगा, and let it be, अगर आपने three year, full complete कर लिया course को, तो आपको मिल जाएगी उसकी degree, तो मतलब पहले आपको degree पाने के लिए तीनो साल complete करने ही करने पड़े थे, वरना first to second year आपके waste हो जाते थे, बढ़ आप ऐसा कुछ भी नहीं है, आपको तीन साल complete होने पर degree मिलेगी, दो साल पर diploma और एक साल पर certificate, एक बात, दूसरी बात, पहले जो लोग PhD करना चाहते थे, या research work में करना चाहते थे, तो उनको MFIL करना पड़ता था पहले, MFIL research के लिए होता था, फिर PhD होती थी, बट आप MFIL कट चुका है, MFIL करने की कोई जरुरत निया, आप डारेक्ट भी PhD कर सकते हो, इसके रावाई दूसरी आपने विकॉन की बात करी जो तीन साल के, तो अगर आपने 4 years complete कर लिए, तो इसके बाद आपको 3rd year के बाद degree मिल जाएगे, 4th year के बाद आपको research certificate मिल जाएगा, फिर आपको कोई भी ओर research से related चीज करने की जरुरत नहीं है, तो कहने का मतलब ये reforms तो बहुत है, आप समझें तो, आपके लिए बहुत beneficial है, अब आपका 1st, 2nd year भी, 3rd year भी complete करने के बाद आपको काफी हद तक benefit होएगा, जो before 2020 education policy में नहीं था, तो ये थी हमारी new education policy 2020, जिसको मैंना आपको explain अच्छे से कर दिया, hopefully सापको reforms आ गए होगे समझ, और ये तो सभी बच्चों के लिए देखने के लिए एक must watch वीडियो है, क्योंकि हर बच्चा चाहिए को 5th नर्सरी से लेकर college level तक है, reforms तो उसे पढ़ना तो according to Indian education system ही होगा न, तो ये सब को देखिए और जो देख रहा है, जाता से जाता अपने जैसे बच्चों के साथ, किसी के साथ भी आपके relation में, जाए कोई छोटा बच्चा हो, आप अगर 10th के बच्चों किसी के साथ भी ये वीडियो को share जरूर करिए, क्योंकि ना कि सिर्फ आपका सवाल है, बल्कि और भी बच्चों के equally relevant सवाल है, कि उनको आगे क्या करना है, क्या नहीं, तो सब के साथ share कीजे, क्योंकि ये वीडियो बहुत important है, सारे students के लिए, दोज्स हो आर इस्टुटिंग ये, आप मैं आपसे मिलोगी अपनी अपकॉमिंग वीडियो लेक्चर में, तिल देन गुडबाई, थैंक ये सो मच.